वेलकम फ्रेंड, नमस्कार। मैं Dr. Pradeep Kumar आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। भाइयों, काफ़ी पुरुषों को प्रोस्टेट कैंसर हो गया है, जिससे वो काफ़ी परेशान हो गए हैं। लेकिन काफ़ी सारे लोगों को यह पता नहीं होता है कि पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर के हो जाने पर क्या लक्षण आते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग अपनी वक्त पर सही जांचों को कराकर अपना सही इलाज नहीं करा पाते हैं, जिसकी वजह से कैंसर के पूरे शरीर में फैल जाने के कारण उनकी मौत भी हो जाती है। तो भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगा कि पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर हो जाने पर क्या लक्षण आते हैं, जिसे समझकर आप अपनी वक्त पर सही जांचों को कराकर अपना सही इलाज कराकर अपने जीवन को काफ़ी हद तक बचा सकते हैं। तो भाइयों, इस विषय में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो भाइयों, इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। पेशाब करने में परेशानी होना, पेशाब का बार-बार आना और ख़ासकर रात को पेशाब का बार-बार आना, रुक रुक कर पेशाब का आना, पेशाब में और वीर्य में खून का आना, पेशाब को करते समय दर्द का होना, कमर में और कूल्हों में दर्द का होना, पेशाब करने पर जलन का होना, कपड़ों में ही पेशाब का निकल जाना, पेशाब का आना बिल्कुल ही बंद हो जाना। तो भाइयों, पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर के हो जाने पर यह सभी लक्षण आते हैं। तो भाइयों, अगर आपको यह लक्षण है तो मैं आपको दो जांचें बताने जा रहा हूं, जिन्हें आपको तुरंत ही करा लेना चाहिए। भाइयों, आपको सुबह खाली पेट का एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए और भाइयों P S A blood test करा लेना चाहिए। भाइयों, जो मैंने आपको खून की जांच बताई है, अगर इसकी वैल्यू 10 या 10 से ज़्यादा आती है तो भाइयों आपको अच्छे डॉक्टर के पास जाना है और पूरी जांचों को कराकर भाइयों सही इलाज सही डॉक्टर से ही कराना है। उल्टा सीधा इलाज बिल्कुल भी भाइयों आप ना कराएं। भाइयों, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो भाइयों आप मुझसे कमेंट करें, मैं आपके हर कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। नमस्कार भाई।